हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब भी बढ़िया होंगे दोस्तो आज की वीडियो में आपको दुनिया के साथ सबसे महंगे फलो की बारे में बताने वाला हूँ और इस लिष्ट में कुछ ऐसे फल भी हैं जिनको खाने से पहले आपको बैंक से लोन लेना पड़ सकता है क्योंकि दोस्तो इन फलो को आम आदमी नहीं बलकि अंबानी जैसे रहिस लोग ही खरीज सकते हैं अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं होता तो इस वीडियो को पूरा देखो आप खुद बाखुद समझ जाओगे और मेरी बात पर विश्वास करने लगोगे लेकिन दोस्तो उससे पहले आपसे रिक्वेश्ट है कि प्लीज हमारे चैनल अनोन फेक्ट्स हिंदी को सब्सक्राइब करो और घंटे को भी दबा दो दोस्तो लोग अकसर गोल तर्बूच खाते हैं अब आप बोलोगे तर्बूच गोल होते हैं तो गोल ही खाएंगे ना जी हाँ बिल्कुल सई का आपने लेकिन दोस्तो अब मैं जिस तर्बूच के बारे में बात करने वाला हूँ वो स्क्वेर शेप में है जापान में रहने वाले एक किसान ने इस नॉर्मल तर्बूच के साथ कुछ डिफरेंट करने का सुचा और तभी सी ये तर्बूच को गोल की जगा स्क्वेर शेप में उगाने लगे जिसका वजन पांच किलो ग्राम के उपर ही होता है लेकिन दोस्तो आपको जानकर हरानी होगी कि इस तर्बूच की कीमत लगभग 55,000 रुपे है ये तो हमारे देश में सरकारी नौकरी करने वालों की एक महिने की पगार है दोस्तो अब मैं आपसे पूचता हूँ कि क्या आप अपनी एक महिने की पगार को इसे खरीदने के लिए खर्च करोगे हमें कॉमेंट में जरूर बताना इससे पहले दोस्तो आपको ये बता देता हूँ कि आखिर कैसे इसे स्क्वेर शेप में उगाया जाता है इसे चोकोनी कंटेनर यानी मोल्ड में डाल गिया जाता है जिसकी वज़े से इसका शेप राउंड होने के जगा स्क्वेर में हो जाता है दोस्तो अब मैं आपसे जिस सेप के बारे में बात करने वाला हूँ वो कोई आम सेप नहीं है बलकि दुनिया का सबसे महंगा सेप है जी हाँ दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें ऐसा क्या होता होगा दोस्तो इसके फाइदे बताने से पहले आपको बता दो कि इस एक सेप को खरीदने के लिए आपको 20 डॉलर यानी 15 सुर रुपे देने होंगे जी हाँ दोस्तो और इतना महंगा होने के बावजूद दुनिया भर के रही से लोग इसे खरीदने के लिए बेकरार रहती है पाइनेपल दोस्तो ये अननास दुनिया के सबसे महंगे फलो में से एक है और इनकी खेती इंगलेंड में की जाती है और इनकी खेती करते समय बड़ी सावधानी बढ़ती जाती है और यही वज़ा है कि इन पाइनेपल की खेती में 50 से ज़्यादा किसानों दौरा ग्रीन हाउस में घोले की खाद और भूसे के इस्तमाल से की जाती है जिने इंगलेंड के लॉष्ट गार्डन ओफ हेलिगन में उगाया जाता है दोस्तों यह जितने हेल्दी और टेस्टी होती है उतने ही ज़्यादा खूबसूरत भी होती है और इनका कलर यलो नहीं बलकि लाल होता है अब दोस्तों इतनी ज़्यादा खूबी होने के बाद आप समझी गए होंगे कि इसे खरीदने के लिए भी आपको अपना बैंक बैलेंस थोड़ा कम करना होगा जी हाँ दोस्तों इस अननास की कीमत लगभग 2000 डॉलर यानी करीब 1.5 लाक रुपे तक होती है दोस्तों आम तोर पे स्ट्रोबेरी थोड़ी बहुत भैंगे ही होती है क्योंकि इसे त्यार करने की लागत और समय बहुत ज़्यादा लगता है पर दोस्तों जैपनीज वाइट स्ट्रोबेरी कुछ ज़्यादा ही अलग है जपान के चकोर तरबूस से आपको पता चल ही गया होगा कि जपान अपने फ्रूट्स में कुछ न कुछ उट पटांग करता ही रहता है और दोस्तों कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिला इस वाइट स्ट्रोबेरी में जपान के किसानों को कहना है कि ये क्रॉस ब्रेडिंग करते हैं जिसकी वएसे इसका रंग वाइट होता है दोस्तों वहाँ के लोग इस स्ट्रोबेरी को खाने और उपहार के रूप में देने के लिए 15 डॉलर खर्च करती है जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना हाला कि इसकी टेश्ट में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता लेकिन इसकी कीमत को देखकर इसे खरीदने वाले को जपान का अमीर इंसान भी माना जाता है दोस्तों क्या आप कभी 11,000 डॉलर यानि तकरीबन 8 लाग के अंगूर खाना चाहोगे शायद इसकी कीमत सुनकर आपका मन बजार में मिल रहे आम अंगूर को खरीदने का भी नहीं हो रहा होगा दोस्तों इन अंगूरों को सबसे पहले 2008 में उगाया जाता था जिनका आकार पिंग पॉंग बॉल की तरह दिखाई देता है और दोस्तों इनकी खेती काफी दुरलब तरीके सिखी जाती है दोस्तों मैं आपको बता दो कि इसके एक गुच्छे में 30 अंगूर होते हैं जिसमें एक का वजन लगभग 20 ग्राम तक होता है और दोस्तों अगर आप इस गुच्छे में सिर्फ एक अंगूर का स्वाद लेना चाते हो तो उसके लिए आपको 2 लाख रुपे की बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी और दोस्तों इन्हें सिर्फ एक सीजन में त्यार किया जाता है जबकि बाकी दिनों में इसे स्टोर करके रखा जाता है दोस्तों ये दिखने में तो आम खरबूजे जैसा ही होता है पर ये खाने में एकदम लजीज, स्वादेश्ट और मीठा होता है जिसे खरीदने के लिए तकरीबन 16 लाक रुपे खर्च करने पड़ते हैं दोस्तों मैं जानता हूँ कि ये रकम सुनके आपका फलो के उपर से विश्वास से उड़ गया होगा लेकिन फिर भी कुछ ऐसे अमीर लोग होते हैं जो ऐसी महंगी चीज़े खरीदने का शौक रखते हैं आर्ट बनाना इतनी कीमत दे सकते हो हमें कॉमेंट में ज़रूर बताना आपका तो पता नहीं पर हम अपना पूरा घर बार जमीन जायदाद भी बेज दें तब जाके इसे खरीदने की सोचेंगे तो दोस्तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही अब आप कमेंट करके बताईए कि आप इन फलो के बारे में क्या सोचते हो और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलें और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो उसको देखने के अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद